हलो दोस्तो आज हम बना रहे हैं फणी अफगाणी पंी पंीर फिली वेडियू पूरा देखिए फिन्ता रसुय में आपका स्वागत है अगर अभी तक मेरा चैनल आपने सुस्काइब ने किया तो फिलीज मेरा चैनल सुस्काइब कीजिए आपने बहुत बार पनीर खाया होगा मटर पनीर पालक पनीर उपर अहुगानी पनीर नहीं बनाया होगा आज हम वही बना रहे हैं जिसे बनाने के लिए हमने पनीर लिया है और ये धनिया पत्ती के डंठल है किमफी इसमें डालना बहुत जरूरी है धनिया पत्ती के डंठल प्याज लिये है लैसुन, अधरक और हरी मिर्ची पनीर को हमने बड़े साइज में काट करके रख लिया है अब हम पनीर को मेरिनेट कर देंगे मेरिनेट हम करेंगे कुटी हुई काली मेर्च से और नमाग हमने हेंग ली है थोड़ी सी यह हमारे धनिया पत्ती के डंठाल है हमने धनिया पत्ती को दो करके डंठाल उसके निकाल लिये थे और बारी काट लिया है लैसुन अदरप का पेस्ट इससे अच्छे से मिला करके हम आधा घंटा के लिए रख लें देंगे सभी फीज में अच्छे से मिला देंगे यह कि मैरी नेट करने से सबजी बहुत टेस्टी बनती है हम लेंगे एक पैन और उसमें डालेंगे चम्मत तेल जब तेल गरम हो जाएगा उसके बाद डालेंगे हम लैसुन अदरप हरी मिर्ची क्योंकि आज हम लाल मिर्ची का यूज बिल्कुल नहीं करेंगे आज हमारी मिर्ची से ही सबजी बनाएंगे जब लेसुन को एक मिर्च तक हम भूंज लेंगे तेल में उसके बाद डालेंगे हम प्याज अब डालेंगे हम धनिया पत्ती इसे दो में तक हम भूंज लेंगे इसका कच्चा पंचला जाए इसे हमें जलाना नहीं है जब थोड़ी सौप्ट हो जाएंगे मसाले थोड़ी से गॉल्डन हो जाएंगे उसके बाद निकाल लेंगे निकाल करके इसे एक पिलेट में रख देंगे ठंड़ा होने के लिए जब और मसाला ठंड़ा हो जाएगा उसके बाद हम इसका पेस्ट बना लेंगे इसमें डाल देंगे थोड़ा सा दही दो चम्मच हमने दही डाला है आँ डाल देंगे दही नमक और इसका पेस्ट बना लेंगे बिलकुल महीन पेस्ट बनाना है पेस्ट बना करके एक बोल में निकाल लेंगे इसमें अभी हम पानी बिलकुल नहीं डालेंगे अब इसमें डालेंगे मसाले और दही यह दही हमने घर पर जमाया था अगर आपके पास मीठा दही है तो उससे बनाएं डालेंगे इसमें हम जीरा पाउडर मुझा हुआ जीरा का पाउडर और धनिया धनिया पाउडर बहुत सारा डालना है जीरा पाउडर कम डालना है थोड़ी सी हल्दी डालेंगे के बड़ स्वाद के लिए ज्यादा नहीं डालेंगे कि हमारी सबजी हरी बने इसलिए हम ज्यादा हल्दी नहीं डालेंगे थोड़ी सी डालेंगे अब रखेंगे एक कड़ाई उसमें डालेंगे तेल दो बड़ी चमस जब तेल गरम हो जाएगा उसमें डालेंगे तेज पत्ता दाल चिनी और बड़ी ये लाएंची थोड़ा साहम फ्राई कर लेंगे मसाला इसके बाद डालेंगे ग्रेवी अब ही हम पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे ग्रेवी को हमें पकाना है उसके बाद डाल देंगे हम गरम मसाला एक चमस अब इसे हम ढख करके पकाएंगे और बीच बीच में चला दे जाएंगे जब हमाई ग्रेवी अच्छे से पक जाएगी खुस बुगाने लगी कुछ ऐसी दिखने लगेगी तेल उपर आ जाएगा उसके बाद डालेंगे हम पानी हमने गिलास पानी डाला है आपको जितनी ग्रेवी बनाना हो सबजी को जितनी पतली ये गाड़ी करना हो उसी जब हमाई ग्रीव पक जाएगी उसके बाद रखेंगे एक पैन पैन में डारेंगे एक चम्मत तेल जो हमने पनीर मेरी निट करके रखा था उसी इसमें फ्राइ कर लेंगे गेस को बिल्कुल तेज रखना है पनीर को गोल्डन होने तक फ्राइ करना है हम ऐसे तुरंत नहीं पलटना है जब दो मिनट हो जाएंगे उसके बाद इसे पलटेंगे नहीं हमाई पनीर की जो फीस हैं तूटने लगेंगी जब एक सेट गोल्डन हो जाएंगे उसके बाद इसे हम दूसरी सेट पलट देंगे देखो हमारा पनीर कितना अच्छा फ्राइ हो गया है बिल्कुल गोल्डन अब हमाई ग्रेवी बन गई है और पनीर भी फिराई हो गया है हमारा अफगानी पनीर बनकर रेडी हो गया है इस पनीर पूरी के साथ खाईए चावल के साथ बहुत टेस्टी लगेगा अब इसे हम एक बॉल में परूस देंगे पहले डालेंगे ग्रेवी उपर से रखेंगे पनीर और कमेंट करके जरूर बताना कि मेरा वेडियो आपको पैसा लगा और घर पर आप भी बनाईए और फिर बताईए कि आपका पनीर कैसा बना ये पनीर की सब्जी बहुत टेस्टी बनती है अगर आप एक बार बनाऊगे तो बार बार यही बनाने की इच्छा होगी क्योंकि बहुत स्वाधिस्ट बनती है आप पालक पनीर या मटर पनीर बनाना भूल जाओगे जब आप अफगानी पनीर बनाऊगे देखो हमारा कितना अच्छा पनीर बन गया है वेडियो देखने के लिए धन्वाद